नमस्कार आप देख रहा है यूपी तक आपके साथ मैं हूँ अमितिवारी जिस काम को लेकर खुद के ही प्रदेश में हो रही थी यूपी सरकार की आलोचना उसी काम को लेकर पूरे विश्व तक यूपी सरकार की होने लगी है सरहना आप कहेंगे क्या जी हाँ कोरोना की जिसने कोरोना से लड़ाई में अपनी जो ताकत है वो सब दूसरे राज्यों से ज़्यादा दिखाई हो बहतर दिखाई है यह डबलुएचो का कहना है डबलुएचो की रिपोर्ट कहती है इस बात को दरसल भारत में जो प्रत्मदी है डबलुएचो के डॉक्टर रोड्र प्रत्मदी करने के लिए उससे दूसरे राज्यों को सबक लेना चाहिए सीख लेना चाहिए कैसे यूपी को यह तारीफ मिल गए यह मैं आपको बता दूँ दरसल यह रेपोर्ट यह कहती है कि यूपी सरकार ने जो सबसे तेजी से काम किया वह यह किया कि जो संपर्क में प्रत्राइब करने में यूपी निकल गया सबसे आगे 93 परसेंट तक लोगों को ट्रेस कर लिया गया कांकिस के संपर्क में था उसका परिणाम ये हुआ कि रफ्तार जो थी उस पर कंट्रोल करने में यूपी ने काम्याभी पाई और इसके लिए ये काम आसान नहीं है वाक कि 70,000 लोगों की एक टीम है करमचारियों की जिनका काम है जिनोंने बड़ी तरीके से कारगर तरीके से किया कि कांटेक्ट ट्रेसिंग के लिवल पर ये लोग पहुंच पाएं याने कि जितने लोग पीड़ेत हुए जो मरीज पाए गए उनमें तेहरान में फीजदी तक रीच हो जाएं उनके टेस्ट हो जाएं कि वू पॉजिटिव हैं या निगिटिव हैं उन तक कारकर कदम उठाके क करोना की जुरबतार उसको रोका जाए तो हुआ यह कि इस मामले में यूपी ने जस तरीकी की रणनीति अपनाई वो उनके काम आई वो रिपोर्ट अब डबलु एचो की उस वक्त आई आप जरा सोचिए जब दिली सरकार यह कह रही है दिली में आहालत खराब है दिली सरक है कि काम जहां पर भी अगर रंडीती से लड़ा गया इस महामारी के खिलाब उस राज में इसके परिणाम भी देखने को मिले हैं और यही वजह है कि यूपी सरकार जो है यूपी सरकार ने एक मिशन बना लिया कि कांटेक्ट ट्रेसेंग के लेविल पर हम इसको जमीनी इस तर पर सफल करके दिखाएंगे यही वजह है कि आज डबलू एचो जैसा बड़ा संगठन कह रहा है कि दूसरे राज जो है वो जरा यूपी से सीखें और यूपी से सीखें ने और देखें कि कैसे यूपी ने करके यह दिखाया लेकिन बड़ी ख़बर के लिए आप जरू झाल